नमस्कार दोस्तों, Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ चटपटा खट्टा मीठा Poha namkeen. और ये Poha namkeen झटपट बनके तैयार होता है और आप इसे बनाने के बाद तीन महीने तक एयर टाइट डब्बे में भर के स्टोर करके रख सकते हैं और जब आपका मन करे तो चटपटा सा ये नमकीन खा सकते हैं। मेरी ये नमकीन की वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। यहाँ पे देखिए मैंने लिया है मूंगफली और ये लिया है पोहा। ये पतला वाला पोहा है, कहीं इसे chidwa भी कहते हैं, कहीं इसे पोहा भी कहते हैं और कहीं इसे चूरा भी कहते हैं। तो यहाँ पे देखिए इन सारी चीज़ों को एक साइड में रख दिया है और कढ़ाई में डाल दिया है तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने दिया है। उसके बाद छन्नी लगा के इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पोहा डालेंगे और फटाफट ये फ्राई होके तैयार हो जाता है। तो ये देखिए जैसे हम डालते जा रहे हैं वो डबल होता जा रहा है और फ्राई होता जा रहा है। थोड़ा सा छन्नी को इस तरीके से हिला लेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो कढ़ाई में दोबारा से घिर जाए। तो यहाँ पे देखिए मैंने प्लेट में निकाल लिया है इस खिले खिले पोहे को। इसे एक साइड में रखते हैं और अब हम मूंगफली को भी उसी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। मूंगफली फ्राई करने में टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लेती है, तो मूंगफली डालने के बाद मैं इस तरीके से चलाते रहूँगी और अच्छे से फ्राई करूँगी जब तक कि इसका हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए। तो यहाँ पे देखिए मूंगफली का कलर थोड़ा सा चेंज हो चुका है। मैं इसे अलग बर्तन में निकाल लेती हूँ और यहाँ पे मूंगफली और पोहे दोनों को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है और हाथों से मसलने पे पोहा जो है
पाउडर की तरह हो जा रहा है। अब मैंने रखी है कढ़ाई और उसमें डाला है वन टीस्पून ऑयल।
से दो पिंच हल्दी पाउडर और इसे डालने के बाद हम अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखा है और थोड़ी सी हल्दी पकने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ पोहा, जो पोहा मैंने फ्राई करके रखा था। इसे डालने के बाद हम इन्हें अच्छे से मिला लेंगे और आप देख पा रहे होंगे कि बहुत ही खूबसूरत सा कलर आ रहा है। तो ये पोहे नमकीन में इस तरीके से जब कलर आ जाता है और कलरफुल बनाते हैं तो ये खाने के साथ देखने में भी बहुत अच्छी लगती है। तो ये देखिए सारा हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये एकदम कलरफुल बनके तैयार हो गया है। अब हम डालेंगे मूंगफली। तो मूंगफली डालने के बाद भी हम अच्छे से मिला लेंगे इस तरीके से, ये देखिए। और इसे मिलाने के बाद हम डाल देंगे बाकी की चीज़ें। तो सबसे पहले मैं डाल देती हूँ चाट मसाला। मैं यहाँ पे चाट मसाले का यूज़ कर रही हूँ, आप इसके जगह पे अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। और चाट मसाला डालने के बाद भी मैं अच्छे से मिला ले रही हूँ। इस बात का ध्यान रखें कि गैस की फ्लेम को आप बिल्कुल लो पे रखें, क्योंकि सारी चीज़ें हमने पहले से ही भून ली हैं। बस ये थोड़ी सी जो चीज़ें मसाले वगैरह डाल रहे हैं इसे थोड़ा सा हम मिक्स करेंगे। इसके बाद मैं डाल रही हूँ नमक। नमक बहुत थोड़ा सा डाला है क्योंकि जो चाट मसाला डाला था उसमें भी नमक है। तो यहाँ पे देखिए सारी चीज़ों को मिला लिया है और अब डालेंगे वन टेबल स्पून शुगर पाउडर और शुगर पाउडर डालने के बाद भी हम बहुत अच्छे से मिला लेंगे क्योंकि नमकीन को हमें खट्टा मीठा बनाना है। आप यहाँ पे चाहें तो लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर आज इस नमकीन में नहीं यूज़ किया है। इसके बाद मैं डाल रही हूँ आलू भुजिया। जितना मैंने मूंगफली डाला था सेम उतना ही मैंने आलू भुजिया भी डाल दिया है। सारी चीज़ों को मिला लिया है और अब गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इस नमकीन को बाउल में सर्व कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारी खट्टी मीठी चटपटी सी नमकीन बन के तैयार है और बनाना तो बहुत ही आसान है, जैसा कि आपने देखा ही है वीडियो में, बहुत आसानी से बन के तैयार हो गई है। आप कहीं सफ़र में जा रहे हो तो इस नमकीन को बना के ले जा सकते हैं, बहुत ही अच्छा टेस्ट है इसका। और मेरी ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और मेरी रेसिपी आपको पसंद आती हो, आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो उसके बगल में छोटी सी बेल की बटन आती है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं जब भी नई वीडियो डालूं आप देख पाएँ। मिलते हैं नई रेसिपी में। Bye bye.